Welcome back to Kapoor's kitchen. आइए आज बनाते हैं मसाला काजू। नहीं, ये वो वाले काजू नहीं है, ड्राई फ्रूट वाले, ये मैदे से बनते हैं और बहुत बढ़िया लगते हैं टेस्ट में। इसे बनाने के लिए एक कप Maida लेंगे और उसी कप से नाप के वन फोर्थ कप यानी कि एक चौथाई कप Refined ऑयल लेंगे। Refined ऑयल डालने के बाद में इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे। नमक हल्का ही डालना है इसके अंदर और आधा चम्मच Ajwain को हाथों में हथेली पे क्रश करके फिर डालेंगे। इससे इसकी स्मेल और अच्छी होती है। और इसमें one fourth cup baking powder डालेंगे और चुटकी भर सोडा, Baking Soda जो होता है वो डालेंगे, जो खाने वाला सोडा होता है ना वो। और हाथों से इसको मसलते हुए, इस तरह से हथेली से मसलते हुए इसको अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि इसका मोयन अच्छे से सब तरफ, ये देखिए इस तरह एक एक रेशे में चले जाए। ये देखिए इसको हम बाइंड करते हैं तो इस तरह से बाइंड होना चाहिए, ये बंधना चाहिए। ये देखिए इसका मतलब हमारा मोयन बिल्कुल परफेक्ट है। अब पानी लेंगे और हल्का हल्का पानी डाल के इसे गूंदना शुरू करेंगे। इसे अच्छे से मसलते हुए गूंदना है। इसमें पूरा का पूरा आटा लगने में हमें वन फोर्थ कप पानी लगा है। जितना हमें Refined लिया था उतना ही पानी लगा है, इससे ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं है। और इसे जैसे मट्ठी के लिए गूंदते हैं, बहुत सख्त वैसा नहीं गूंदना और बहुत नरम भी नहीं गूंदना, मीडियम डो बना के रेडी करना है। और इसे अच्छे से बाइंड कर लीजिए। ये देखिए हमारा डो तैयार हो गया और इसे पाँच दस मिनट रेस्ट के लिए रख देते हैं। अब लेते हैं इसका मसाले की तैयारी। नमक, काला नमक, काली मिर्च, भुना हुआ जीरा, लाल मिर्च और Amchoor Powder. आप चाहें तो चाट मसाला भी यूज़ कर सकते हैं या मिर्च अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। जैसा जिस तरह से आप चटपटा पसंद करें तो उस हिसाब से रख सकते हैं, थोड़ा हल्का पसंद करते हैं तो हल्का रख सकते हैं। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। ये मसाला आपका रेडी हो गया। चलिए अब चलते हैं डो की तरफ। डो को एक बार किसी प्लेटफॉर्म पे रख के अच्छे से मसलिए और एक फ्लैट कर लीजिए थोड़ा सा और इसको बेलना स्टार्ट करिए। अनइवन बिलेगा कोई बात नहीं, बिल्कुल परफेक्ट शेप लाने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमें इसे कट ही करना है। ये देखिए इतनी थिकनेस चाहिए। अब हम एक छोटा कुकी कटर लेकर उसकी हेल्प से कॉर्नर से हाफ हाफ शेप करना स्टार्ट करेंगे। हाफ में कट करना स्टार्ट करेंगे तो काजू की शेप अपने आप आती रहेगी। बिल्कुल कॉर्नर से हल्का सा कट करेंगे तो देखिए किस तरह से मैं काट रही हूँ, आप ध्यान से देखिए। इस तरह से काट के बिल्कुल काजू की शेप आ रही है। जो मार्केट में काजू मिलते हैं वो इसी तरह से कट करके बनाए जाते हैं। ये देखिए सारे के सारे वैसे ही कटते जाएंगे और जहाँ से हम काट रहे हैं, जहाँ से हमने काटना शुरू किया उसी को ही आगे बढ़ाते जाएंगे।
ये देखिए मैंने सारे रेडी कर लिए हैं इसी तरह। और गैस पर Refined रखा है गरम करने और बिल्कुल स्लो गैस पे इसे मैंने गरम किया है। और अब इसमें हम थोड़े थोड़े करके काजू डालते जाएंगे। और अगर काजू आपके आपस में जुड़ रहे हैं तो घबराने वाली कोई बात नहीं है, वो Refined में जाने के बाद में अपने आप खुल जाएंगे। और इसको बिल्कुल स्लो गैस पे ही बनाना है, गैस तेज़ नहीं करनी। ये देखिए एक एक दाना अलग हो गया अच्छे से। और दो से तीन मिनट के बाद इसको स्टर करना है। दो तीन मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है इसको। देखिए लगातार हम दो मिनट के बाद में, एक मिनट के बाद में पूरा का पूरा चला देंगे ताकि इवन हीट मतलब सब पे मिले एक जैसी हीट। ये देखिए कलर डार्क होते जा रहा है धीरे धीरे। अब हम, अब ये फ्लोट करने लग गए हैं। अब इस स्टेज पे हमने गैस को तेज़ कर लिया है। ये देखिए अब बिल्कुल गोल्डन कलर आ गया है। अब इन्हें हम एक पैन, एक, एक बाउल में निकाल लेंगे। और बाउल में निकालने के बाद में जो मसाला हमने अभी रेडी किया था वो गरम गरम पे ही हम डाल देंगे। इससे मसाला अच्छे से कोट हो जाता है गरम गरम पे डालने से। अगर हम ठंडा करके डालेंगे तो मसाला चिपकेगा नहीं। ये देखिए आपके मटर, आपके काजू बन के रेडी हैं। देखिए मसाला काजू घर पे ही हम कितने अच्छे तरीके से, साफ़ सुथरे तरीके से बना सकते हैं। इसे खाइए, बनाइए और एक्सपीरियंस share कीजिए।